तो आज के जो अर्थियात्रा प्रोग्राम है इससे आप क्या मैसी देना चाहरे हैं सरकार को और इस पोलसी को फूग रहें दास अंसकार कर रहें इनके उपस के सामने क्योंकि ये पोलसी नोजवानों को गैंक्स्टर और शूटर बना सकती है पोजी नहीं बना सकती तो आज दिल्ली में बहुत हाई लेवल मीटिंग हो रही है तो आपको क्या लगता है कि उसमें क्या फैसर लिया जा सकता है अमें नहीं बना इसको वापिस रोसी दिवाथ है बस इसको वापिस रो नोजवानों के लिए अगनी पतली ये अगनी कुंड बन चुका है और अगर ये वापिस नहीं लेटा तो आपने भी भी सुना कि नवीन जाइज नहीं होती तो पूरे देश में अंदोलन किया जाएगा आपने जो ये अर्थियात्रा निकाली तो बहुत ही अनूठा तरीका हम ने देखा कि यहां पर दुख विक्त करने का कि वर्जिश भी की जा रही है तो इसके मादिम से सरकार को आपने क्या मैसिज देना चाहे इसका मैसेज यह है कि यह जो अगनीपत्योजना है इनकी इनको वापिस ले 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 यह अगनीपत्योजना नोजवानों के लिए अगनी कुंड बन चुकी है और यह अगनीवीर बनाने का इतना ही इनको शोक है तो हम यह कह रहे हैं कि MLA, MPA उनके बच्चेओं को बनाएं उ हम तो यह कह रहे हैं लेकिन कल आपने बयान देखा हो जो CM खट रहा है उन्हें एक बयान जारी किया था कि इसमें बहुत ही फाइद है उसको उन्हें रक्षा मंत्री और परदान मंत्री के दन्यवाद के ता साथ उन्हों का कि हम हर्याणा सरकार में इनको कोशिश करेंगे देने के तो इस बारे में आप करेंगे जूठा मुख्यमंत्री चार साल में टेक्निक अलादमी पढ़ा लेखा हूं जब एक्सर्विसमेन का दरजा उसको मिलेगा ही नहीं तो किसा आधार पर दे देंगे नोकरी जो एक्सर्विसमेन की डिजरिवेशन है अलग-अलग है कि जरूरत क्या थी आप इनको सूटर बनाने या गंग्स्री बनाने इसलिए उनको प्रसिक्षंट बेंगे और कुछ निये एटियम पर कड़ा करने के लिए उनको है और कुछ निया तो साथि है आपका सरकार को कोई मेसिज तो हमारे साथ जुडे अपना अगले का माननागे असार में वरक्ता जड़े हैं, मुल्गा समर्दन करांगे, और बाई सन बाई, करोन ने दो मारी उमर रगड़ी है, दो साल की, तीन साल की, बाई उमर को बढ़ाया है, और ये कहा कि आप भरती हो, ये फैदमन नहीं है, और फाजमन की ताजे की, च चार साल राके, चार साल पाच्छा हम के करां ये मरे भाई, मारे मारे जीत दो, चार साल पाच्छा है, लोग गैंटर बढ़ जाएं, जेकर अगनी कूंड है, और तीन साल गैंसी जी जी हो आई, अईसी के बाई में आप के आदे हो, आम आप तो बुजा, करोन ना ता सबती आप तो बीदा, मारे लिए विदा, करोन ना सब किया, तो पर मारती ही हो, करोन ना सुपतों के लिए ये वाई, आप क्या चाहेंगे, जिस तरी से लगातार जो परती का तो चार साल के लिए जो योजना है, उसका विरोद क्या जाने है? क्योंकि मैं आपको साफ सक्ढ़ों मैं बता देना चाहता हूं, निससे पहले भी दिस तरी की सिर्णहों के लिए पॉलिसी लेगा आई ये ती, इसलिए आर्मी जो हमारी पॉशिस है, उनके लिए पॉलिसी की पाहईर जाही है, उसके बाए की बाहर जाहिए, उसके बाहरा स के जानी चाहिए उसके साथ जिस सरीके से ये ताना साई जो में और तो जाते हैं तो बीटाव और जिस तरीके से पिछली साथ उसानों ने एक साल संगर्स करते हैं उसां पर आगे किस तरह कर रहेगा आपका अंदोलन जारी रहेगा लगा तर रिन तर और हम जारे जाज़ा युवाओं को और चात्रों को इस अंदोलन में जो नहीं कोशिश करेंगे आप पताईगे विल्कुल सौड़ बाइसाब जब आपको पता च लगी कानून आया है जैसे सब्कार ने किसान हो दियां दोला था सरकार बोली किसानों लिए फायते मन्दें इसी तरह अभी सब्कार करिये ये इसके युवाओं के लिए पैसे फायते मन्दो सकती चार चार साल आप रखो बोजमें ये बेश दूऊ-अतनकवादी बढ़ें सरकार से बाद जोड़कर रिक्वाइस को कैंसल किया गए ये बिल्कुल गल्थ है और ये हमारे लिए हमारे देश के युगा के लिए खतरनाक होगी नेताओं के लिए तो बात सार के लिए लगाता देलता है हमारे मी क्यों नहीं है अब इस अर्थिमा आद लगा दी गई है आप देखरें सीडिकिस्ट के लिए करम जिस तरीके से किया जाता है दासंसकार करते आपको नजर आ रहे हैं अब देखरें किस प्रकाद को है विरो भॉदर शुम बहुत ही अनुठे तरीके साथ रहो तक में किया गया है ये की मामे की अग्नी पत्सक्ति जसकी में उसको अपी त्यदर रही है फोर दिया गया सबस्क्राइब गटाइब शेले लेगा अचिर अचुना वार जाओ आगाओ अच्छा अच्छा गें जाओ एक बात बटो यह मंत्री नुगा अगनीवीर बढ़िटाओ इन मंत्रियां चोलरे सम्दापला अगनीवीर बढ़िफटासियाँ जाओ सब्सक्राइब आज या इनगी सरकार की अर्थी फोकुण लागरींगे पोकुण लागरींगे रोज फूकाएंगे जब दाई यो अपेशनी लिया अगनी बत योगना लोडायोगों आधना त्यारों सारे रूकामारेकर बताओ ये अर्शनले परदान मंतरी ये गांबमांगे गरीमांगे बालक सेदो फोजमता है किसा का तमने सुटा किसा नेत्या सईद मरावी उस वराः अर प्रति अचोरा किसा को दॉना ओनैंगा अर्देश के नाजवानों आपने लोग हैं भुरोद्रेगा लगातार जारी जब तक ये पोल्शी वापस मिली इनने बाद हो चार साल सोचो अबदा वणाब पाच साल पंशन भी अर्याथ ठेक्चे पाद चार साल रा यह ठेक्चे तहीं यह तो पर फोची भी ठेक्चे पाद पते यूंभी ठेक्चे वह जाएंगे यह बताओ आगे आगे हैं ते बाई हम तेन्यों का हेलो जवानों साथियों अगभाई पहला इन देश में MLA MP इन गे छोर्याने छूट देदाचे पाथ साल अर बाई इन कितन काती जार्गी बजाय करदोचे एक लाख लेकन अगने वीर नेटा के छोर्याने यह ओनेची यह नेची यह ओनेची करो जैंक कुमारों यह और देगाचा करो अब देखने तस्विरें इजिकल भूमे के आपके किस परकार से जो है यह जलती हुए चिता के पास दान्स किया जा रहा है और परकार मर गेर मक्य सब्सक्राइब भी आपे जो है नाले लगाए गए हैं यह अग्या काई नालोक जोजी अच्छे ने आउसके रहे तद्ध की पता से इस आप देख रहें सिदी तस्विरें इजिटल भूमे के माद आप से तो यह जिए जिए देरमे आदाड़ और कोड़ल के अधार अधार ने जीजए रेके ने अधार ग्जिए ने पुचल के काले नाम अगनिपति योजना है इसको वापिस ले ले वर्ना देश का युवा आग का गोड़ा बनके इस सरकार को भस्म कर देगा और अगनिवीर इतनी ही अच्छी योजना है तो फिर ये नेता अम पीम में ले बड़े-बड़े अपसरु दोगपती अपने बच्चों को गनिवीर के भीजें फोज में और हम ये मांग करते हैं इनकी दस साल की छूट दे दी जाए तो भी प्रोलम नहीं है और तीस जार की जगाए नेताओं के बच्चों को एक लाख रुपे तनखा दी जाए तो भी प्रोलम नहीं है लेकिन ये जो गाओं के लड़के हैं गरीब किसान चार साल की ठेकेदारी परता फोज के लिए बंद करें हम तो यह कह रहे हैं और पैंशन अगर बंद करने तो पहले निताओं की पैंशन बंद होनी चीए फिर उसके बाद फोजी हो कि उनीचीए और यह लड़के चार साल फरी में सेवा करने के लिए त्यार हैं लेकिन यह जि वहाँ एक जनून है और सबसे बड़ा मामला आप समझेए सोचिए जो बरतियों का प्रोसेस पूरा हो चुगा था लास्ट लिष्ट लगनी थी उसको रद करने का क्या मतलब है उसका कौन सा लोजीक है जो हजारों लाखों बच्चे अपने रिजल्ट का वेट कर रहे थे उनको रद करने का क्या मतलब है दो साल से करोना था तो करोना का सब को अगर लेक्सेशन मिला है तो अगर इन बच्चों को एज रिलेक्सेशन मिल जाता तो क्या प्रोल्म थी और मैं आपको जनकारी दे दूए जो अभी रिलेक्सेशन दिया है इनोंने दो साल लगा ये ओल बढ़ा है अच्छी बात करो बरंपला जाए यह तो किसान अंदल में भी एक ने बरंपला जा क्योंता लिया विरे जूते भी खाए एरप्याज भी खाए खाए कि नहीं सो जूते एरप्याज खाए कोई बरंपला जारा चार साल में एक सर्विस्मेन का कोट्टा नहीं मिलेगा और जब एक सर्विस्मेन का कोट्टा नहीं मिलेगा तो उसको कहीं पे नोकरी के लिए कोई मतलब नहीं है एक सर्वस्मेंट की जो रिजरिवेसन है वो खतम हो जाती है। ये बेकू बना रही है सरकार, टेक्निकल सब्दों से खेल रही है। सरकार सरकार सेना को सेना के अपसरों से प्रेस कोंफरेंस करवा के राजनीती कर रही है सेना के उपर पूरी तरह से गल्थ है मैं आप लोगों को बताऊं हूं इस योजना में नास ही नास है इस योजना के दवारा देश में कोई फोजी दो बनेगा नी लेकिन गैंग्स्टर और शूटर मनने की पूरी संभावन की शुक्री आप बुति जी वी द्वारा ये कहा गया है कि जो सेना में भरती होते हैं वो यूवा तरीका नहीं अपनाते हैं सरकारी संपत्यों को नुकसान नहीं पहुचाते हैं तो उस पर आपका क्या वेज़ाएं लेकिए पहली बात त फोज में जाने के लिए खड़ें आप कुछ चार पोल्टिशन लोग बेजना करवा हो गदर ये सरकार के लोग ही एक गदर करवा रहे हैं फोज में बरती होने वाड़े लड़के अपना श्यांति पूर्ण तरिक्यत से परदर्शन करने लेकिन मैं यह बता रहा हूं यह अ यह जो अन्य जो सिक्षंग संस्तान हैं उन्से सब इसे संपरत हुआ है और अबलगातार हमारे जो टीम है उनके संपरत में है और हमने सभी को एजुकेट किया है कि वी कानून की प्रीद ही मेरे के अपना दर्ना परदर्शन करें जो इनका रोज से उब्यक्त करना है लेकि कोई तक सब्सक्राइब करने के लिए कोई विशेश टीम का गठन किया गया है हमने हमारी जितने भी जो अधिकारी हैं के साथ विशेश टीम में है और हर समय वह मुस्तैन हैं कोई कोई सुचना मिलती है तो तुरंत उसके रेस्पंस करने के लिए हैं ठीक थेंक्यू